नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साल 2024 का दूसरा चंद्र ग्रहण कब लगेगा, ग्रहण का सही समय क्या होगा, सूतक काल कब से शुरू होकर कब तक चलेगा और ग्रहण कौन-कौन से देशों में दिखाई देगा। साथ ही में दोस्तों हम लोग यह भी जानेंगे क्या आज कोई चंद्र ग्रहण है। जैसा कि काफ़ी सारे लोग गूगल और यूट्यूब के माध्यम से लगातार ढूंढ रहे हैं कि क्या आज चंद्र ग्रहण पड़ रहा है और काफ़ी सारे लोग मेरे वीडियो के कमेंट में भी पूछ रहे थे कि आज की तारीख पर कोई ग्रहण तो नहीं है। इन सभी के विषय में हम विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें। दोस्तों 2024 में कुल 5 ग्रहण पड़े हैं, जिसमें से पहला ग्रहण 25 मार्च को चंद्र ग्रहण के रूप में लगा था, दूसरा ग्रहण 8 अप्रैल को सूर्य ग्रहण के रूप में लगा था और अब अगला जो ग्रहण होने वाला है वह एक चंद्र ग्रहण है। और आपको बता दें कि यह ग्रहण 18 सितंबर 2024 को लगेगा, जो कि सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से शुरू होकर के दस बजकर सत्रह मिनट तक चलेगा। यह ग्रहण यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका, पैसिफिक और अटलांटिक में दिखाई देगा। इसके बाद 2 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण, फिर 17 अक्टूबर को चंद्र ग्रहण लगेगा। ऐसे में दोस्तों आज की तारीख पर अथवा कल की तारीख पर कोई भी ग्रहण नहीं है। ग्रहण जो है अब सीधे 18 सितंबर को लगने जा रहा है।